हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अभी रिसेंटली ना कुछ वर्क आया था हमारे पास यूपी लखनऊ से, तो उसमें काफ़ी सारे डिफरेंट डिफरेंट वर्क हमें करने थे। इसमें इंटीरियर्स का हो गया, फ्रंट एलिवेशन का हो गया, एंड फिर ऊपर कुछ प्लानिंग हो गई। तो उसमें ना एक सबसे मेजर एक जो चैलेंज हमारे सामने आया जो कि क्लाइंट की रिक्वायरमेंट थी, ये जो stairs आप देख रहे हैं ना, ये जो stairs आप देख रहे हैं, तो ये देखिए नीचे जो रास्ता जा रहा है, ये जो आप देख रहे हैं नीचे रास्ता जो जा रहा है, ये तो आपका बेसमेंट का रास्ता हो गया, ठीक है। अब यहाँ से ऊपर चढ़ के कंप्लीट चढ़ के यहाँ पर जो है आपका शॉप थी। अब इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये कि ये जो आप riser देख रहे हैं ना, ये जो आप riser आप यहाँ पे देख रहे हैं आप, ये जो riser है, अभी riser जो है बहुत ज़्यादा थे और इसके riser को जो है हमें करना था कम। अभी कितने riser थे वो सारी डिटेल्स हमें जो है वो क्लाइंट ने दी थी, तो उसके ऊपर अभी हम बात करेंगे। तो इसमें क्या है कि देखिए, अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात ये कि आप देख सकते हैं जो कॉलम है, ये कॉलम है, तो इस कॉलम से जो आगे हम stairs लेके जा नहीं सकते थे, क्योंकि उनका ये कहना था कि अगर हम इससे आगे लेकर के जाएंगे तो प्रॉब्लम ये आएगी कि फ्यूचर में जो है इसको टूटने का ख़तरा है। Then फिर इसमें देख सकते हैं यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ना, यहाँ पे लैंडिंग जो देख रहे हैं, ये फोर फीट की लैंडिंग है, तो इससे कम भी हम नहीं कर सकते थे क्योंकि कमर्शियल बिल्डिंग है। तो इस stairs की है ना नेक्स्ट फोटो आप देख रहे हैं अगेन, तो इसमें आपको और क्लियर हो गया होगा कि ये नीचे बेसमेंट की stairs आ गई है और ये आपकी जो है ऊपर जाने की stairs आ गई। तो इस वाली stairs की जो आप देख रहे हैं stair, इसकी भी सारी डिटेल्स जो है हम आपके सामने शेयर करते हैं। लेकिन मैं इससे पहले बता दूं कि ये जो आप देख रहे हैं ना यहाँ पे stairs, ये तो इसी stairs की जो चौड़ाई थी ये लगभग लगभग साढ़े आठ फीट के अराउंड थी नीचे जाने के लिए। तो अब कहने का मतलब है कि सबसे पहली बात तो ये कि यहाँ से अगर हम चाहें, अगर मान लिया हम इस stair को थोड़ा सा छोटा करना चाहें या फिर ढाई फीट छोटा करना चाहें, छः फीट पाँच फीट तक भी लेके जाना चाहें, तो वो हमारे पास पॉसिबिलिटी थी यहाँ पर। अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जो stairs यहाँ पे जो बनी हुई है जिसका riser हमें कम करना था, तो इसमें क्या है कि एक ना हम फ्रंट से इसको एक्सटेंड कर सकते हैं ना हम दूसरी साइड से एक्सटेंड कर सकते हैं। तो इसमें हमारे पास शेप ही जो एक एक लास्ट ऑप्शन बचा था कि शेप ही चेंज करके जो हम इसके riser को कम कर सकें। तो जैसे कि आप देख रहे हैं ये जो है इस कॉम्प्लेक्स का इसका पूरा जो है फ्रंट था और यूजली टॉप पे जो है हॉस्टल्स है, यहाँ पर जो इन्होंने अपनी शॉप बनानी थी, फिर नीचे भी जो है अपना एक शॉप क्रिएट करनी थी एंड ऊपर भी ये हॉस्टल है। तो इसमें जो जो चैलेंजेस है, जो चीज़ें आई डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर, तो वो इससे आगे आने वाली videos में हम डिस्कस करेंगे। तो फिलहाल अभी हम जो stairs के ऊपर ही डिस्कस करते हैं। तो बेसिकली क्या है कि क्लाइंट ने जो है ये बोला कि इसमें जो है क्या हम इस वाली साइड से जो आप राइट हैंड साइड देख रहे हैं यहाँ से हम stairs लेके जा सकते हैं क्या? तो देखिए इसमें प्रॉब्लम ये आ रही थी कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो एक छोटा सा यहाँ पर शटर था, ठीक है। अब यहाँ पे छोटा सा शटर है जो कि stairs है। अब अगर हम यहाँ से मान लिया हम stairs देते तो जो भी बंदे को stairs यूज़ करनी होती तो उसको क्या था कि यहाँ से चढ़ के पूरा जो है वो घूम करके जाना पड़ता, तो वो भी टेक्निकली जो है वो गलत था। मतलब stairs की जो पोजीशन है वो तो जहाँ पर थी वहीं पर ही सही है, बस डिपेंड ही करता था कि इसको हम किस तरीके से सेट कर रहे हैं। तो अब दोस्तों ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ना, ये है आपकी stairs का डेटा। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि riser फर्स्ट और इलेवंथ riser जो है वो दो इंची का है तो इसमें अगर मैं दिखाऊं riser फर्स्ट और इलेवन इंची दो इंची का कैसे है, तो इसमें आप देख सकते हैं कि ये जो riser है बहुत ही छोटा है और ये ऊपर वाला भी सबसे छोटा है, ये देख सकते हैं। तो ये जो है आपका दो इंचीज़ का जो है ये riser यहाँ पर है। फिर देखिए क्लियरली मेंशन है कि riser two three four five six seven eight है, ये नाइन इंचज़ का riser जो कि कॉमर्शियल के हिसाब से जो है वो बहुत ज़्यादा है, तो एटलीस्ट ये सिक्स इंचज़ तक तो जो है वो होना ही चाहिए। एंड फिर ट्रेड की अगर बात करें तो साढ़े दस इंची का ट्रेड है। stair की विड्थ जो है वो फाइव फीट है, तो फाइव फीट को अगर हम चाहें तो इसको हम फोर फीट भी जो है हम लेकर के जा सकते हैं। देन फिर हम बात करते हैं लेंथ और हाइट के बारे में। तो देखिए लेंथ और हाइट यहाँ पर मेंशन है एट फीट फाइव इंचज़ और हाइट है सिक्स फीट नाइन इंचज़। फिर अगेन हाइट यहाँ पर आप देख सकते हैं लेंथ दस फीट चार इंचज़ और हाइट है ग्यारह फीट चार इंचज़। तो ये दोनों डिफरेंट डिफरेंट कैसे हैं तो इसके बारे में हम बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लेंथ जो एट फीट फाइव इंचज़ है और सिक्स फीट नाइन इंचज़ है, तो ये किस तरीके से। तो जैसे कि आप इस एरो में देख रहे हैं ना, तो यहाँ पर जो एट फीट फाइव इंचज़ जो थी आपको वो यहाँ से लेकर के यहाँ तक का था, एंड जो सिक्स फीट नाइन इंचज़ थी ये यहाँ से लेकर के ये जो आपका जो ये जो फ्लोर दिख रहा है ना आपको ग्राउंड फ्लोर, ये जो ग्राउंड फ्लोर पे जो फ्लोरिंग हो रखी है इस लेवल तक जो है ये सिक्स फीट नाइन इंचज़ था। देन फिर हम बात करते हैं सेकंड जो यहाँ पे डेटा दे रखा था लेंथ टेन फीट फोर इंचज़ और इलेवन फीट फोर इंचज़। तो जैसे कि आप इसमें देख रहे हैं, इसमें आप देख सकते हैं मार्क करके, तो मैं आपको इस फोटो को अब जो है बड़ा करके जो है इसको दिखाता हूँ। तो इसमें जो लेंथ है वो यहाँ से लेकर के जो यहाँ तक की है वो दस फीट चार इंचज़ है, और जो हाइट यहाँ पे मेंशन हो रखी है ना ये कम्प्लीटली यहाँ से लेकर के पूरी बेसमेंट पूरा जो नीचे है ये यहाँ तक की जो हाइट है ये इलेवन फीट फोर इंचज़ है। तो आई होप अब आप डेटा को जो है वो अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। अब हम बात करते हैं कि इसी तरीके से और इसमें जो है यहाँ से ना ना आगे से ना पीछे से, यहाँ से बिना हम stairs को इंक्रीज़ करें किस तरीके से जो है इसमें हमने जो है शेप को चेंज करके इसके जो riser उसको सिक्स इंची तक हमने पहुँचाया। तो आप ये देख सकते हैं ये जो आपका प्लान यहाँ पर नज़र आ रहा है ना stairs का, तो इसमें देखिए कंप्लीट जो stairs हैं वो यहाँ से यहाँ तक टेन फीट फोर इंचज़ है, तो उसको तो हम चेंज कर ही नहीं सकते थे। तो देन उसके बाद जो है हल्का सा एल शेप में घुमा के यहाँ पे थ्री stairs जो हमने एक्स्ट्रा बनाई है, और विड्थ जो है यहाँ पर फोर फीट है एंड ट्रेड यहाँ पे टेन इंचज़, riser यहाँ पे सिक्स इंचज़ हो चुका है। एंड अब आप देख सकते हैं कि थर्टीन stairs जो यहाँ पर बन रखी हैं। तो इस तरीके से आपको समझ आ गया होगा कि इसमें क्या है कि विदाउट stairs को हम जो है छेड़े, इसमें शेप को चेंज करके जो है हमने यहाँ पर सिक्स इंचेस का riser जो यहाँ पर बना दिया है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि riser जो है वो कम करने की नीड सिर्फ इसलिए थी क्योंकि देखिए कंप्लीट जो शॉप है वो ऊपर है, अब काफ़ी बड़ा एरिया है। अब अगर किसी भी कस्टमर को ऊपर चढ़ने में नाइन इंचीज़ में क्योंकि जो है वो बहुत ज़्यादा ज़ोर पड़ता है, तो रेजिस्टेंस अगर ज़्यादा होगा तो सेकंड टाइम जो है वो वहाँ पर कस्टमर जाते हुए सोचता है कि मेरे को चढ़ने में दिक्कत हो रही है, यहाँ की बजाय मैं किसी और शॉप से लूँ। तो रेजिस्टेंस को जितना ज़्यादा कम करेंगे तो आई थिंक लगता है वो ज़्यादा बेटर होगा।
और ये जो मैंने प्लान बताया, अब जो है इस प्लान का मैं एक बार सेक्शन भी जो आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए ये जो है इसका सेक्शन हो गया। तो सेक्शन में आप देख सकते हैं कि ये जो यहाँ पर फोर फीट है, ये तो आपका यहाँ पर फिक्स ही था जो मैंने बताया था लैंडिंग आपकी। फिर यहाँ पर जो है stairs यहाँ से जो है चढ़ के एल शेप में कम्प्लीटली घूम चुकी है। यहाँ पर हाइट आ गई एंड ये आज जो साइज़ था इसका, ये साइज़ यहाँ पर मैंशन कर दिया है। तो आई होप ये जो वीडियो है आपको इससे काफ़ी सारी लर्निंग मिली होगी। और अगर आप इंटीरियर्स को और डिटेल में सीखना चाहते हैं तो हमारी ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट की वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।